हेमकुन साहिब का रास्ता गहांगरिया से हेमकुन साहिब 6 किलोमेटर पड़ते हैं और यहां से जर्णे के बाद से ही 6 किलोमेटर का ट्रेक शुरू हो जाता है बारिश में ट्रेकिंग का मज़ा लेते हैं बारिश में ट्रेकिंग का रास्ता बारिश में ट्रेकिंग का रास्ता बारिश में ट्रेकिंग का रास्ता बहुत ही खूबसूरत मजारा है पादल को उपर उप्तिवी देखना कि अ हुंट हुंबस्ट खूब कि पादल मैं लगाउ झाल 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 पाराइब ने नहीं लेखिक होगा बिखागुने हैं अच्छी साचाना प्सक्राइब ऐड शलिए ये शलिए जहाँ, वहाँ न इसे वालाइब को मेड़ी करेंगे आजमिए जल्ग भाराइब ने भी दिखागुने कोल बस्क्तु को मेरी पोटो आपको, देहेशूंगे मैं यह ग्लेशिर है यहां से जर्णा निकल रहा है जो नेचर तक जादा है पूरा अजय को येचर वहा बहा है सिल जादा शो है येचर रहा है जएायों yूजर मожетस्या को शल्दाद कर दो देचरा है येचर रहा है के लोगा है दीट कर दigenदेर आता है जादा जादा चांदा है आठीट है जे दो ङसे हो जादा रहा है दो कि वहान आदा outreach झाल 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 कि अबाटार्म यदय का रेंड़ दो एंव से भी दो ओई दोड़ने को अ कर दो टारूं को अ लुदम मैं लो एंव सिर बग दो प्रश देड़ मैं यूजो अ से फञिड़ मताई एंव से हुआ कर दो बहुद को आगा डिसे का दो यहां पर अलग तरह की वनस्पति देखने को मिलती है जैसे इसमें लाल और हरे पत्ते हैं और यह ब्लू पॉपी है जो के अवल हैंकुन साहिब ही मिलता है अवल